तो वो इसलिए डिग्री मांग रहे हैं कि पढ़ा लिखा कितना। आप देखिए मोदी जी का डिग्री आप देखें, वो यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं, यूनिवर्सिटी से ना यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं कि नाली के गैस से चाय बना लो। सोलह छः सौ करोड़ की आबादी है, क्या कहता है, छः सौ करोड़ की आबादी है पूरे भारत की। ये सब अनपढ़ यानी कम पढ़े लिखे की निशानी है, लेकिन कुछ अंधभक्त हैं कि जिनको अभी भी क्या कहता है मुसलमान को टाइट करना, जिसकी वजह से अपने बच्चे को बेरोजगार कर रहे हैं। शिक्षा मंत्री पढ़ा लिखा होगा। अब स्मृति ईरानी जी शिक्षा मंत्री थी, उनसे डिग्री मांगा, इस्तीफा दे दिया। क्या सदस्यता जाना तय है? मोदी जी अपना सही डिग्री दिखा दे, उनका सदस्यता जाना तय है।
देखिए एक बहुत
तक नहीं मोदी जी जिस स्टेशन पर चाय बेचे हैं उनका चाय पीने वाला नजर आया, जो उनके साथ में पढ़ा है एक भी पढ़ने वाला नजर नहीं आया। कौन शिक्षक उनको पढ़ाया, एक एक मर्तबा भी वो बाहर निकल के नहीं बोला कि हमने मोदी जी को पढ़ाया। अंधभक्तों की फौज भाजपा में पड़ी हुई है, अनपढ़ लोगों की फौज है भाजपा में। इसकी दुनिया की कोई भी ताकत नहीं डरा सकता। पच्चीस हज़ार का तो पचास हज़ार फाइन लगाओ, फाइन भी देंगे और डिग्री भी मांगेंगे। आम आदमी पार्टी के जो राष्ट्रीय संयोजक हैं श्री अरविंद केजरीवाल जी ने, उन्होंने कहा कि हम पूरे देश में जाएंगे और मोदी जी से डिग्री मांगेंगे और हम लोग भी डिग्री दिखाएंगे। बहुत जल्दी वो समय आ रहा है।
अच्छा, दिल्ली में राष्ट्र पार्टी आम आदमी पार्टी की तरफ से डिग्री दिखाओ अभियान का कैंपेन चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय पार्टी आम आदमी पार्टी की तरफ से तमाम छोटे बड़े नेता, विधायक हो या मंत्री, सब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से अपने डिग्री को सार्वजनिक कर रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी जी ने भी रविवार को अपना डिग्री मीडिया के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से सार्वजनिक की है। इन सभी मुद्दों पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए जिला प्रवक्ता इरशाद जी हैं, जो कि राष्ट्रीय पार्टी आम आदमी पार्टी बिहार से हैं। इनसे हम बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो मेरे चैनल पे आपका स्वागत है।
आपके भी सभी दर्शक को मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं।
आप सबको क्या ऐसी मुसीबत आ पड़ी कि आप लोग डिग्री दिखाओ अभियान कैंपेन चला रहे हैं, जहां आपकी पार्टी बेरोजगारी पर बात करती थी, कभी भ्रष्टाचार को लेकर आवाज़ उठाता था, कभी शिक्षा व्यवस्था पे बात करता था, अचानक से मुद्दा बदल गया और आप लोग डिग्री दिखाओ अभियान चलाना शुरू कर दिए। क्या मुसीबत आ पड़ी?
देखिए, हमारी पार्टी अभी भी शिक्षा चिकित्सा पे ही बात करती है, बेरोजगारी पर ही बात करती है, लेकिन हमने जिसको पीएम बनाया है, हमारा जो रखवाला है वो कितना पढ़ा लिखा है ये समझना बहुत ज़रूरी है। अब कोई भी आदमी आता है, अब मोदी जी के पास आया, मोदी जी नोटबंदी करना है, मोदी जी नोटबंदी कर दिए। इनको बोलते हैं जीएसटी लग बढ़ाना है, जीएसटी बढ़ा दिए। मतलब समझ में ही नहीं आता है करना क्या है। अब कम पढ़ा लिखा लोग रहेगा तो कोई भी बहला फुसला के कुछ भी लिखवा लेगा उनसे। इसलिए हम लोग डिग्री मान रहे हैं कि मेरा पीएम कितना पढ़ा लिखा है। जिस तरह से उलझुल बातें करते हैं, देख रहे हैं, एक पीएम के मुंह से इस तरह का भाषा निकलना कि नाली के गैस से चाय बना लो, सोलह छः सौ करोड़ की आबादी है, क्या कहता है, छः सौ करोड़ की आबादी है पूरे भारत की। ये सब अनपढ़ यानी कम पढ़े लिखे की निशानी है। तो हम लोग जिस तरह से अरविंद केजरीवाल जी ने, हमारे पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने जो बेड़ा उठाया है कि देश का सीएम पढ़ा लिखा होना चाहिए, तो वो इसलिए डिग्री मांग रहे हैं कि पढ़ा लिखा कितना। आप देखिए मोदी जी का डिग्री आप देखें, वो यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं, यूनिवर्सिटी से ना यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं। तो अब देख लीजिए, उसी से पता चल जाता है कि हमें पढ़ा लिखा सीएम चाहिए ताकि हमें रोज़गार मिल सके, शिक्षा मिल सके, अच्छी शिक्षा मिल सके, अच्छी चिकित्सा व्यवस्था मिल सके। अब देश में इतना बेरोजगारी बढ़ा हुआ है, देख रहे हैं आप किस तरह से युवा बेरोजगार हो रहे हैं, लेकिन कुछ अंधभक्त हैं कि जिनको अभी भी क्या कहता है मुसलमान को टाइट करना है, जिसकी वजह से अपने बच्चे को बेरोजगार कर रहे हैं। मुसलमान को तबाह होते देख रहे हैं, लेकिन अपने बच्चों को क्या कहता है बर्बाद होते हुए देख रहे हैं। उसे अपने बच्चों की चिंता नहीं है कि मेरा बच्चा काम कर रहा है या नहीं कर रहा, मेरा बच्चा पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा। लेकिन नहीं, मुसलमान का बच्चा टाइट होना चाहिए, मुसलमान का चूड़ी टाइट करना है। इसके वजह से कुछ अंधभक्त उनको क्या कहता है एकदम मोदी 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 कर रहे हैं। लेकिन ये देश का जब क्या कहता है हमारा पीएम पढ़ा लिखा होगा, मेरा क्या कहता है शिक्षा मंत्री पढ़ा लिखा होगा। अब स्मृति ईरानी जी शिक्षा मंत्री थी, उनसे डिग्री मांगा, इस्तीफा दे दिया। अंधभक्तों की फौज भाजपा में पड़ी हुई है, अनपढ़ लोगों की फौज है भाजपा में। इसलिए पढ़ा लिखा पीएम चाहिए हमें, पढ़ा लिखा क्या कहता है शिक्षा मंत्री चाहिए, तब जाकर के देश विकास कर सकता है। अभी दिल्ली का मॉडल ले लीजिए आप, पूरे देश में दिल्ली में जिस तरह से शिक्षा और चिकित्सा का मॉडल है, पूरे दुनिया में उस तरह का मॉडल नहीं है। क्या कहता है वर्तमान पिछले मर्तबा जो क्या कहता है अमेरिका के जो राष्ट्रपति आए थे, वो डोनाल्ड ट्रंप आए तो वो मोदी जी का शौचालय देखने नहीं गए, दिल्ली का स्कूल देखने आए। उस पर भी भाजपा वालों को पसंद नहीं आया कि केजरीवाल का स्कूल देखने अमेरिका से राष्ट्रपति आ रहा है, उन्होंने दंगा करवा दिया। पहले लोग कहते थे कि अमेरिका से सीखो, जापान से सीखो, लेकिन आज अमेरिका वाला और जापान वाला मोदी सरकार को कह रहा है कि तुम केजरीवाल से सीखो, लेकिन सीख नहीं रहा, अनपढ़ है।
तो आप लोगों का क्या ये राष्ट्र मुद्दा थोड़ी, ये कोई राष्ट्र मुद्दा थोड़ी है, डिग्री दिखाओ अभियान चला रहे हैं।
देखिए, ये राष्ट्र मुद्दा नहीं है, ये राष्ट्र से भी बड़ा मुद्दा है। राष्ट्र का सत्ता जिसके हाथ में, हमारे देश की सुरक्षा जिसके हाथ में, वो अनपढ़ है, वो फैसला क्या लेगा? अंग्रेज हमको लगता है अगर मोदी जी जल्द से जल्द सत्ता को नहीं छोड़े तो देश गुलाम हो जाएगा। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले वाला हाल इस देश में हो जाएगा। अभी देख लीजिए ना भाई, पेट्रोल का दाम देखिए, दूध का दाम देखिए, किस तरह से महंगाई और बेरोजगारी किस दर से बढ़ाई बढ़ता जा रहा है। लेकिन अंबानी और अडानी ये दो क्या कहता है क्या करता है, और मोदी जी और अमित शाह भी करता है, बस यही दोनों देश चला रहे हैं।
तो आप लोग को डर नहीं लगता डिग्री चला, डिग्री मांग रहे हैं, कहीं आपके ऊपर भी फाइन हो जाए, आपके केजरीवाल जी पर तो हो गया पच्चीस हज़ार का फाइन।
तो फाइन पच्चीस हज़ार दे करके भी डिग्री मांग रहे हैं, डरा नहीं सकता है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता सच्चे देशभक्त और कट्टर ईमानदार हैं, उनको कोई भी दुनिया की कोई भी ताकत नहीं डरा सकता। पच्चीस हज़ार का तुम पचास हज़ार फाइन लगाओ, फाइन भी देंगे और डिग्री भी मांगेंगे। हम लोग का स्पष्ट है, फाइन भी देंगे और डिग्री भी मांगेंगे, तुम पच्चीस की जगह पचास लगा दो, लेकिन अनपढ़ प्रधानमंत्री बर्दाश्त नहीं करेंगे।
तो आप लोग क्या ऐसा चाहते हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी के जितने सारे नेता, विधायक, मंत्री है, सब कोई अपना डिग्री सार्वजनिक करे? इस तरह से आप लोग कहीं मनसा तो नहीं है कि वो लोग भी दिखाए?
नहीं नहीं, वो लोग अगर डिग्री दिखा देते हैं, अभी जिस तरह से इलेक्शन कमीशन से मोदी जी ने झूठ बोला है कि पहले तो उनका स्टेटमेंट है, उनका बयान देखिए कि हम स्कूली शिक्षा से आगे नहीं पढ़े हैं।
अच्छा।
दूसरे बयान में बोलते हैं कि हमने इंटर तक पढ़ा है। अब तीसरा बयान में एमए का और यूनिवर्सिटी का डिग्री आ गया। भैया ये तो बड़ा अफसोस की बात है।
जो स्कूली शिक्षा भी नहीं पढ़ा हो और यू वो गुजरात यूनिवर्सिटी से पढ़ लिया हो तो शक तो लोग
तो कहीं ना कहीं यूनिवर्सिटी को गर्व होना चाहिए, गुजरात यूनिवर्सिटी को।
लेकिन गुजरात यूनिवर्सिटी थोड़े ना है, यूनिवर्सिटी है, कौन खेत में यूनिवर्सिटी बना हुआ मिलेगा तब तो यूनिवर्सिटी को गर्व होगा।
अगर
अब हमारे यहाँ, हमारे कॉलेज के, हमारे यूनिवर्सिटी, पूर्णिया यूनिवर्सिटी का अगर कोई भी बच्चा पढ़कर जाते हैं, विधायक बनते हैं, सांसद बनते हैं, तो यहाँ के यूनिवर्सिटी के शिक्षकों को गर्व होता है।
बिल्कुल।
अभी जिला स्कूल के पप्पू यादव जी स्टूडेंट हैं, आज जिला स्कूल को गर्व है कि हमारे यहाँ का पढ़ा हुआ बच्चा सांसद बना है, देश की राजनीति में उनका बहुत बड़ा भूमिका है।
बिल्कुल।
लेकिन आज तक नहीं मोदी जी जिस स्टेशन पर चाय बेचे हैं उनका चाय पीने वाला नजर आया, जो उनके साथ में पढ़ा है एक भी पढ़ने वाला नजर नहीं आया। कौन शिक्षक उनको पढ़ाया, एक एक मर्तबा भी वो बाहर निकल के नहीं बोला कि हमने मोदी जी को पढ़ाया है, या एक आदमी भी ये नहीं बोला कि हमने मोदी जी के साथ में पढ़ा है, और ये बात भी कोई नहीं बताया कि हमने मोदी जी के यहाँ से चाय पिया है। भैया आप ये हवा हवाई उलझुल बातें जो कर रहे हैं तो जनता को दिग्भ्रमित कर रहे हैं, जनता को दिग्भ्रमित करना बंद कर दीजिए।
कहीं ऐसा तो आप लोगों के मन में नहीं चल रहा कि अगर प्रधानमंत्री जी अपना डिग्री को सार्वजनिक करते हैं तो गलती से अगर डिग्री गलत निकलता है तो उसका जो इलेक्शन कमीशन को जो डिग्री दिखाया गया है या फिर जो भी हुआ उसमें उसको दिक्कत हो सकता है, एफिडेविट वगैरह में।
दिक्कत उनका सदस्य उनका सदस्यता जाना तय है। मोदी जी अपना सही डिग्री दिखा दे, उनका सदस्यता जाना तय है।
देखिए एक बहुत बड़ा अपडेट निकलकर सामने आ रही है, कहीं ना कहीं देश के अंदर सदस्य सदस्यता रद्द अभियान चलाया जा रहा है। एक देखिए कि अब राहुल गांधी पे भी एक तरह से गाज गिर गया, तेजस्वी यादव जी पे गिरने वाला था, अब देखिए कि पलट चुका है और अब ये पलटने के बाद उल्टा जो है ना प्रधानमंत्री जी के ऊपर ही आ चुका है।
जी ये देखिए, मोदी जी देश में हिटलर शाही जिस तरह से चलता था वो हिटलर शाही मेरे देश में ये लाना चाहते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि यहाँ के लोगों ने अपने आप को बम से उड़ाना तो मंजूर कर लिया, उलमा ने क्या कहता है पेड़ पर लटकना मंजूर कर लिया, लेकिन अंग्रेजों के सामने माफ़ी नहीं मांगी। लेकिन उसी सावरकर की औलाद, ये जो भाजपा वाली ये सावरकर की औलाद है, ये गोडसे की औलाद है, जो कि गांधी मुर्दाबाद तो बोल देगा लेकिन गोडसे मुर्दाबाद कभी नहीं बोल सकता है। ये गोडसे की औलाद और ये सावरकर की औलाद जो कि अंग्रेज की औलाद है, इन लोगों के वजह से ही आज देश हमारा क्या कहता है गुलामी की ओर जा रहा है। अगर जिस तरह से डिग्री अभियान चल रहा है, ये लोकतंत्र है, अगर मोदी जी डिग्री दिखाते हैं, आपको हम शत प्रतिशत कहते हैं इनकी सदस्यता जाएगी और ये दिखाएगा नहीं, क्योंकि वो सीबीआई ईडी जो तोता है इनका, कांग्रेस के राज में ये तोता बोलते थे मोदी जी, इनके राज में भी तोता है, लेकिन ये तोता विपक्ष को डरा रही है।
चली जाएगी।
अभी आप देख लीजिए मनीष सिसोदिया जी को, पूरे वर्ल्ड में उनका जो शिक्षा में उन्होंने जो क्रांति लाई है, अब उनको जेल में उठा के डाल दिया कि भाई हम तो काम नहीं कर रहे, तुमको भी करने नहीं देंगे।
बिल्कुल।
मनीष सिसोदिया जी का क्या आरोप है, सत्येंद्र जैन जी का आरोप क्या है? सिर्फ आरोप लगा रहे हैं, लेकिन आरोप के ऊपर आरोप क्या है वो तो आप सिद्ध नहीं कर रहे हैं। लेकिन देश में महंगाई, बेरोजगारी जिस तरह से आप बढ़ा रहे हैं, देश की जनता आपको माफ़ नहीं करेगी। और कुछ अंधभक्त उनका भी बहुत गलत दौर आ रहा है, बहुत गलत होने जा रहा है। अगर नहीं आए जगह पर तो वो दिन दूर नहीं, जिस जिस दिन गांधी जी ने नमक के लिए आंदोलन किया था, हम लोगों को भी इनके खिलाफ उठना पड़ेगा, लेकिन तब तक बहुत देर हो जाएगी। अभी जिस तरह से तानाशाही, आप तो एक घर बन बनवा नहीं पाते हैं लोगों का, लेकिन क्या कहता है, घर गिरवा रहे हैं बुलडोजर से। ये कौन सा, जितना भ्रष्टाचारी आप देख लीजिए, पूरे देश में जितना भी भ्रष्टाचारी है सब भाजपा में है।
अच्छा, ये कैंपेन केवल दिल्ली में ही चलेगा या फिर बिहार में भी चलेगा? अगर उनकी पार्टी बिहार में का, काम कर रही है तो यहाँ भी, भी ये अभियान चलाया जाएगा?
नहीं ना, अब तो पूरे देश में क्या कहता है, सर्टिफिकेट दिखाओ अभियान चलेगा, क्योंकि हमारी पार्टी अब राष्ट्रीय पार्टी बन चुकी है। और आम आदमी पार्टी के जो राष्ट्रीय संयोजक हैं श्री अरविंद केजरीवाल जी ने, उन्होंने कहा कि हम पूरे देश में जाएँगे और मोदी जी से डिग्री मांगेंगे और हम लोग भी डिग्री दिखाएँगे। बहुत जल्दी वो समय आ रहा है।
अच्छा, तो आप लोग भी अगर जरूरत पड़ेगा तो दिखाएँगे।
जी जी, हम लोग एक अदना सा कार्यकर्ता है पार्टी का, हम लोग भी डिग्री दिखाएँगे, लेकिन मोदी जी भी तो दिखाए, हमारे प्रधानमंत्री हैं, सीखेंगे तो हम लोग उससे कम से कम। लोगों को सीखना चाहिए। अब कोरोना में देखिए, अब इस चीज़ को देखिए, अब कोरोना में बीमारी है, एक वायरस फैला है, उस वायरस को वो ताली और थाली बजवा रहे हैं, तो क्यों नहीं डिग्री मांगे उनसे? शक तो होता है। ताली और थाली बजवा रहे हैं कोरोना, हमको भाई वैक्सीन की ज़रूरत है, हमें इलाज की ज़रूरत है, और आप थाली बजवा करके जश्न मना रहे हैं।
आने वाला अभी 2024 में चुनाव है और आपकी पार्टी जो है वो अभी राष्ट्रीय पार्टी बन चुकी है, क्या कुछ आप लोग कहेंगे इस पर, क्या कुछ तैयारी चलेगी आगे?
देखिए, पूरा देश का जो मुद्दा है, अरविंद केजरीवाल जी ने वादा किया है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ था, अब तक उससे पहले देश सोने की चिड़िया थी। इन लोगों ने, इन भ्रष्टाचारियों ने देश को लूटा है, बर्बाद किया है। अब अरविंद केजरीवाल जी फिर उस देश को सोने की चिड़िया बनाना चाहते हैं। जब तक कि हमारे देश में बच्चा पढ़ेगा नहीं, ये थोड़ा सा आपको ये करते हैं हम, ये गलती कांग्रेस की है जो आज मोदी जी अनपढ़ हैं। इसलिए कि उन्होंने अगर अच्छा स्कूल बना दिया होता, अच्छा स्कूल बना दिया होता तो आज मोदी जी भी पढ़े लिखे प्रधानमंत्री होते। उन्होंने स्कूल अच्छा नहीं बनाया, इसलिए क्या कहता है ये क्या अनपढ़ प्रधानमंत्री है। अरविंद केजरीवाल जी उसी चीज़ को देख रहे हैं कि हम अच्छा स्कूल बना देंगे, कल कोई बच्चा पीएम बनेगा तो वो अनपढ़ नहीं होगा, मोदी जी जैसा नहीं होगा। ये पूरा ये अभियान पूरे देश में अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में चलाया जा रहा है और हर एक जनता से हम अपील करेंगे, जात पात को छोड़कर शिक्षा और चिकित्सा के मुद्दे पे आइए, आपका भी भला।
शिक्षा की बात अगर आप करते हैं तो प-, आपको पता होगा कि देश के अंदर हजारों ऐसा स्कूल है जो कि बंद करा दिया गया।
हाँ तो भाई आपको नहीं पढ़ने देंगे हम, आप पढ़िएगा तब तो आगे बढ़िएगा, आपको पढ़ने ही नहीं देंगे। मोदी जी 1400 के आसपास सरकारी स्कूलों को बंद किया और उनको प्राइवेट कर रहे हैं। अभी गरीब के बच्चों को, अभी बिहार सरकार को ले लीजिए, गरीब के बच्चों को सिलेट देना चाहिए हाथों में, पेंसिल देना चाहिए, लेकिन सिलेट और पेंसिल को छोड़ करके प्लेट और खिचड़ी हाथ में दे रहा है। बच्चा पढ़ेगा क्या, क्या करेगा?
आप नौवीं क्लास के बच्चा को उठा के देख लीजिए, वो दो का पहाड़ा नहीं लिख पाता है।
BIHAR में आम आदमी पार्टी की बात करें तो कितना अभी एक्टिव है आपका?
हमारी पार्टी का संगठन हर जिला में लगभग है, हर प्रखंड में है। बस केंद्रीय नेतृत्व का जुलाई में आ, आने वाला है, आने दीजिए उनका फरमान। जैसे ही फरमान आएगा पूरी पार्टी एक्टिव होगी और मजबूती के साथ हम लोग भाजपा के खिलाफ मजबूती के साथ कैंपेन करेंगे और हमारी पार्टी जिसके साथ भी खड़ी रहेगी पूरे कार्यकर्ता उसके साथ खड़े हैं हम लोग।
आप अपना परिचय।
मेरा नाम हुआ इरशाद नबी, युवा जिलाध्यक्ष, आम आदमी पार्टी।
तो ये हमारे साथ इरशाद जी हैं जो कि राष्ट्रीय आम आदमी पार्टी से हैं, पूर्णिया के वरिष्ठ आप कह सकते हैं कि प्रवक्ता हैं जो कि जिला से हैं। और इन लोगों का स्पष्ट कहना है कि कहीं ना कहीं डिग्री दिखाओ अभियान जो हम लोग चला रहे हैं, सबको, चाहे कोई भी खास करके जो भारतीय जनता पार्टी है, उन लोगों से भी इन लोगों का अपील है कि वो लोग भी अपनी डिग्री को सार्वजनिक करें, साथ ही साथ प्रधानमंत्री भी अपनी डिग्री को सार्वजनिक करें। बाकी आप सब इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।